आसे इन में दीपा वली का परव अपने आप में एक खास परव माना जाता है इसलिए इस परव से पहले ग्रामीर अपने अंदाज में अलग अलग तरीके से मनाते हैं दरसल आपको बता दे कि दीपावली के दस दिन पहले गाउ की छोटे-छोटे बालक बालिका इसीत की तैयारियों में जुड़ जाते हैं। इस पर्व को लेकर घर जड़ जाकर जो ग्रामीर का एक चिर परिशित संगीत जिसे गुडलिया संगीत कहा जाते हैं। पर्व की एक विशेश पर्मपरा आज भी गाउं में जीविते नन्नी मुन्नी वाली का हैं। एक लोहोडी संगीत सुनाती हैं। हर घर घर में जाती हैं। और वहां से इनको गेहूं, मक्का, वाजरा या कुछ नगन पेसे कहते हैं। और उन पेसों को अपने मनोरजन के काम में लेती है। और दिपावली के रोज़ते हैं। आज हमारे पास में कुछ एसी नन्नी मुन्नी वाली का हैं। जो गीत गाती हुई एक दुकायन पर पाई गई। हम उनसे बात करते हैं। जी वेभी जो ये गीत गाते हैं वो गीत को सुने ये एक बार दे लो। पुद्लिव मारो लाळलौ सेरा पाचे जावेलो। सेरा दी दी नी दो भी गरे जावेलो दो भी दी दा दो पोदा अंदर जी गरे जावेलो दर जी दी दा लाडू मंगरी उपर बेट का वेला मंगरी दी दी लाज की साथ कुडिंदा का वेला साता ने भी बिल कर जाजरो गड़ा वेला एक जाजरो टूड़ और उटी नगर बेल बड़ी पेलडी का मान पूला जो हुडल उन्हें बताया है कि हम धरगर जाकर लोडी का जो ये संगीत है उनको सुनाते हैं उनके बदले हमारे को गेहूं, मक्का, बाजरा या कुछ नगत पेसे मिलते हैं और उन पेसों को हम जो चीज सामान मिलती हैं सामान को हम गेज कर विपावली के रोज आतिस पाजी का सामान खरिशते हैं और हम मनोरण्जे करते हैं और विपावली की उस्या मनाते हैं जन्टीवी के लिए मन्वीर से हैं